नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आलोक और आप देख रहे हैं लीगल EXPRESS। दोस्तों, Negotiable Instrument Act का जो लेक्चर सीरीज हम लोग चला रहे हैं आ, उसका लेक्चर नंबर टू है, जिसमें हम लोग आज चैप्टर वन को डिस्कस करेंगे। चैप्टर वन एक्चुअली प्रिलिमिनरी के बारे में बात करता है और चैप्टर वन में सेक्शन वन से लेकर सेक्शन थ्री तक यहाँ पर है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, Negotiable Instrument Act 1881 में टोटल 17 चैप्टर्स हैं और 148 सेक्शन है, यानी कि 148 नंबर ऑफ सेक्शंस और 17 चैप्टर्स से ये Negotiable Instrument Act बना हुआ है। पूरे Negotiable Instrument Act में क्या-क्या चैप्टर्स हैं उसको डिस्कस करूंगा, क्या सेक्शंस हैं वो हम लोग जानेंगे। तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या चैप्टर्स हैं और क्या-क्या सेक्शंस हैं उन चैप्टर के अंदर। तो 148 में किस तरह से डिवीजन हुआ है सेक्शंस का और किस चैप्टर के अंदर कौन से सेक्शंस डाले गए हैं उसको देखते हैं। दोस्तों, हमारा चैप्टर नंबर वन है, उसको हम लोग प्रिलिमिनरी नाम देते हैं, जो सेक्शन वन से लेकर सेक्शन थ्री तक डील करता है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने एक टेबल बना रखी है जिसमें सबसे बाईं तरफ आपको चैप्टर दिख रहा होगा, बीच में नेम दिख रहा है कि उस चैप्टर का नाम क्या है, और सबसे दाहिनी ओर आपको सेक्शंस दिख रहे हैं। सेक्शंस का एक रेंज दिया हुआ है, जैसे कि वन से थ्री, एक से तीन सेक्शंस जो है चैप्टर नंबर वन में आते हैं। दूसरा है chapter notes, bills and cheques. तो ये नोट्स, बिल्स और चेक्स के बारे में बात करता है चैप्टर नंबर टू। वो बताता है क्या नोट्स होते हैं, क्या बिल्स होते हैं, किस तरह के चेक होते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करता है चैप्टर नंबर टू। और यहाँ पर सेक्शन फोर से लेकर सेक्शन ट्वेंटी फाइव तक के बारे में बात किया गया है। चैप्टर थ्री बात करता है पार्टीज के बारे में कि वो पार्टीज क्या होंगी, कौन सी पार्टीज होंगी, जहां पे, अ, NI Act चल रहा है तो उसके अंतर्गत पार्टीज को डिफाइन किया गया है। और 26, सेक्शन नंबर 26 से लेकर सेक्शन 45 ए तक इस चैप्टर में आता है, चैप्टर नंबर थ्री में। चैप्टर नंबर फोर आपका निगोशिएशन के बारे में बात करता है, निगोशिएशन को डिफाइन करता है। तो चैप्टर नंबर फोर में निगोशिएशन है और सेक्शन 46 से लेकर 60 तक निगोशिएशन में आता है। चैप्टर नंबर फाइव, दोस्तों चैप्टर नंबर फाइव बात करता है प्रेजेंटमेंट के बारे में, जो सेक्शन 61 से लेकर 77 तक, अ, डील करता है। सेक्शन, अ, 61 से लेकर सतहत्तर तक प्रेजेंटमेंट के अंदर आता है। चैप्टर नंबर सिक्स है पेमेंट एंड इंटरेस्ट। तो पेमेंट और इंटरेस्ट के बारे में हमारा जो Negotiation, अ, Instrument Act है वो बात करता है चैप्टर नंबर सिक्स में, और यहाँ सेक्शन 78 से लेकर 81 तक इसके अंदर आता है। दोस्तों चैप्टर नंबर, अ, सेवन बात करता है discharge from liability of chapter number two. और चैप्टर नंबर टू में आपने देखा कि हम लोग बात करते हैं बिल्स की, चेक्स की, तो उन, उनसे कैसे, उन लाइबिलिटीज से डिस्चार्ज हो सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पे चैप्टर नंबर 7 में बात किया गया है और सेक्शन 82 से लेकर 90 तक चैप्टर नंबर 7 में इंक्लूडेड है। चैप्टर नंबर 8 बात करता है नोटिस ऑफ डिसऑनर, मतलब डिसऑनर होने के कंडीशन में क्या नोटिस जाएगी, वो आपकी सेक्शन 91 से लेकर 98 इसको डील करता है। चैप्टर नंबर 9 है नोटिस एंड प्रोटेस्ट, नोटिस और प्रोटेस्ट के बारे में बात करता है और सेक्शन 99 से लेकर 104 ए तक यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। चैप्टर नंबर 10 में रीजनेबल टाइम, क्या रीजनेबल टाइम होगा, निगोशिएशन अगर होता है कहीं, negotiation instrument act कहीं लागू होता है तो रीजनेबल टाइम किसको कहते हैं, वो डिफाइन है सेक्शन 105 से लेकर सेक्शन 107 तक। चैप्टर नंबर 11 बात करता है acceptance and payment for honour, ये जो है सेक्शन इसमें आते हैं 108 से लेकर 116 तक, तो 108 से लेकर 116 तक हमारे चैप्टर नंबर 11 में है। चैप्टर नंबर 12 बात करता है कंपनसेशन के बारे में और कंपनसेशन केवल एक सेक्शन रखता है, दैट इज 117। तो ये 12 चैप्टर हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। आइए 13वां देखते हैं दोस्तों। 13वां चैप्टर है रूल ऑफ एविडेंस। एविडेंस के क्या रूल होंगे वो डिस्कस किया गया है चैप्टर नंबर 13 में और सेक्शन 118 से लेकर सेक्शन 122 तक, 118 से 122 तक सेक्शन इसके अंतर्गत आते हैं। चैप्टर नंबर 14 में हम लोग बात करेंगे क्रॉस चेक के बारे में और ये आएंगे सेक्शन 123 से लेकर 131 ए तक। चैप्टर नंबर 15 बात करता है बिल्स इन सेट्स, जो 132 से 133 सेक्शन रखता है। चैप्टर नंबर 16 बात करता है इंटरनेशनल लॉज के बारे में। इंटरनेशनल लॉज 134 से लेकर 137 सेक्शन रखता है। और 17वां जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर हम देखें तो प्रैक्टिकली हमारे कोर्ट्स में ये बहुत ही ज़्यादा लागू किया जाता है, क्योंकि अक्सर डिसऑनर होता है चेक का तो लोग पेनाल्टीज़ के बारे में बात करते हैं। तो penalties in case of dishonour for insufficiency of funds in the account, अगर कहीं किसी फंड में इनसफिशियंसी है और उसने चेक दे दिया है और चेक डिसऑनर हो गया है तो उसके लिए क्या पेनाल्टीज होंगे उसके बारे में डिस्कस किया गया है चैप्टर नंबर 17 में, जो कि 138 सेक्शन नंबर 138 से लेकर सेक्शन नंबर 148 को डील करता है। तो चैप्टर नंबर 17 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अक्सर आपने सुना होगा 138 NI act, वो इसी चैप्टर के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये आपको जो पूरा मैंने आ, आ, इस पूरे एक्ट के इन चैप्टर्स और सेक्शन के बारे में बताया ये समझ में आया। आइए शुरू करते हैं चैप्टर नंबर 1 प्रिलिमिनरी को, कि प्रिलिमिनरी में क्या-क्या सेक्शंस हैं उसको हम लोग देखते हैं और उसको समझते हैं। दोस्तों जो हमारा Negotiation Instrument Act 1881 है उसका Section 1 शॉर्ट टाइटल के बारे में बात करता है, the Negotiable Instrument Act 1881। यही शॉर्ट टाइटल है जो कि, अ, जैसे हम कहते हैं ना कि एक सौ, वन फोर्टी एट सेक्शंस, 17 चैप्टर, इन सब के लिए एक छोटी सी टाइटल क्या बनती है, वो बनती है the Negotiable Instrument Act 1881। तो ये शॉर्ट टाइटल है इस पूरे एक्ट का जो अपने अंदर उन 17 चैप्टर और 148 सेक्शंस को इंक्लूड किए हुए हैं। दूसरा है लोकल स्टैंड्स। लोकल स्टैंड्स का मतलब है कि ये कहां-कहां लागू है, तो it extends to whole of India. पूरे भारत पर Negotiable Instrument Act 1881 लागू है और ये इनेक्टमेंट जो इसका डेट था वो 1882 व 1 मार्च 1882 था। ये याद रखिएगा कि Negotiable Instrument Act भले 1881 है लेकिन वो लागू कब से किया गया, इनैक्ट कब से किया गया, आ, वो लागू किया गया था 1 मार्च 1882 को। दूसरा पॉइंट यहाँ पे Section 1 के अंदर ये भी कहता है saving of usages of hundies. Section 1 ये भी कहता है कि Negotiable Instrument Act में आपको जो hundies हैं, hundies की जो प्रथाएं हैं, उन प्रथाओं को सेव करके रखना है। ये जो Negotiable Instrument Act है वो hundies की प्रथाओं को भी सेव करके रखता है, सुरक्षित रखता है। Hundies क्या है इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए बस ये समझिए कि ये hundies को सुरक्षित रखता है Negotiable Instrument Act. तो ये hundies की जो प्रथाएं बहुत पहले से चली आ रही हैं, चूंकि व्यापार हम बहुत पहले से करते आ रहे हैं, तो बहुत सारी hundies थी, उन hundies की प्रथाओं को सेव किया जाता है, वहां पे NI Act लागू नहीं होता है। दोस्तों एक बात यह भी कही गई कि Negotiable Instrument Act 1881 does not affect the following. किसको किसको अफेक्ट नहीं करेंगी। पहला चीज ये जो इसमें पहला पॉइंट दिया गया है Section 21 of Indian Paper Currency Act. तो इन, अब इस पे डिटेल पे हमको नहीं जाना है कि Section 21 क्या है इंडियन करेंसी, अ, एक्ट का, Indian Paper Currency Act का, लेकिन Negotiable Instrument Act उनको अफेक्ट नहीं करेगा किसी भी तरह से। Section 21 of Indian Paper Currency Act को अफेक्ट नहीं करेगा। दूसरी चीज, any local usages relating to any instrument in an oriental language. अगर कोई ओरिएंटल लैंग्वेज में कोई ऐसी प्रथा है, चूंकि बिजनेस हम प्राचीन काल से करते आ रहे हैं और प्राचीन काल से बहुत सारी ऐसी व्यवस्थाएं की गई जिससे कि बिजनेस में, अ, चीज़ों का लेन देन आदान प्रदान होता है, तो ऐसी प्रथाओं को जो ओरिएंटल लैंग्वेज में है उनको भी हमारा जो है Negotiable Instrument Act अफेक्ट नहीं करेगा।
ठीक है, तो अगर पुरानी कोई प्रथा है जिसके बेसिस पे हम बिजनेस करते आ रहे थे या करते हैं, तो उन पुरानी प्रथाओं पर भी जो है हमारा Negotiable Instrument Act नहीं लागू होगा जो कि ओरिएंटल लैंग्वेज में हो। दोस्तों, अगर हम बात करें कि, अ, क्वेश्चन ये भी पूछे जाते हैं कि ये जो आपका NI Act है, Negotiable Instrument Act है, इसका सोर्स क्या है, तो इसका सोर्स है इंग्लिश Common Law। ये ऑप्शन आए और आप डायरेक्टली उसको टिक कर दीजिए कि इंग्लिश Common Law ही Negotiable Instrument Act का सोर्स है, जहां से Negotiable Instrument Act निकल कर आया है या जहां से हमने उसको बनाया है। दोस्तों, Negotiable Instrument Act के Section 2 और Schedule 1, अगर इन दोनों को एक साथ हम बात करें तो ये Repeal हो गई हैं, Repeal हो चुका है इनका अमेंडमेंट के द्वारा, और 1891 के अमेंडमेंट के द्वारा इनको Repeal कर दिया गया। ठीक है, तो ये पूरी तरह से Section 2 और Schedule 1 Repeal हो चुका है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इंटरप्रिटेशन क्लॉज के बारे में। अब इंटरप्रिटेशन क्लॉजेस, अ, किसके बारे में बात करते हैं? इंटरप्रिटेशन क्लॉजेस बात करते हैं Bankers के बारे में। Bankers को डिफाइन करते हैं। Bankers कौन है? Bankers include any person acting as a banker. तो वो कोई भी पर्सन, एक व्यक्ति भी हो सकता है Banker, अगर वो बैंक वाली सारी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है, अगर कोई पर्सन Banker होने की सारी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है तो उसको हम Banker कहेंगे। और किसको Banker कहेंगे? And any post office saving bank, और अगर किसी post office का कोई saving bank है तो उसको भी हम Banker बोलेंगे। तो Banker यहां दो लोग हो गए, saving bank of post office और दूसरा कोई इंडिविजुअल पर्सन जो बैंक की तरह काम कर रहा हो, पैसे, अ, जमा कर रहा हो, पैसे दे रहा हो, उसके पैसे पे इंटरेस्ट दे रहा हो, तो उसको हम लोग Banker कहेंगे। नीचे एक बात और लिखी गई है, cooperative society, banker in section 3, यहां Section 3 के बारे में बात कर रहे हैं। Banker in section 3 if carrying banking business, अगर कोई, अ, Co-operative Society है और वो बैंकिंग बिजनेस का काम कर रही है, लोगों से पैसे इकट्ठे कर रही है, लोगों से पैसे, लोगों का पैसा जमा कर रही है, उस, उनको पैसे जब जरूरत है दे रही है, साथ ही इंटरेस्ट दे रही है, कोई Co-operative Society इस तरह का अगर काम करती है तो ये Section 3 के अंदर इंक्लूडेड है और उसको भी हम क्या कहेंगे, एक Banker बोलेंगे। तो बैंकिंग बिजनेस जो कर रहा है वो Banker है। तो आपने देख लिया कि, अ, Banker कौन-कौन हो गया। अगर Section 2 के अंदर हम बात करते हैं तो Banker कोई भी पर्सन हो गया जो, अ, बैंकिंग बिजनेस परफॉर्म कर रहा है, या कोई post office, अ, में अगर बैंकिंग saving bank है तो वो भी हो गया, और अगर कोई Co-operative Society है Section 3 के अंतर्गत तो वो भी एक Banker है। तो दोस्तों, this is all about the chapter number 1, जिसमें Section 1 से लेकर 3 तक के बारे में बात की गई है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो चैप्टर मैंने बताया Section 1 से 3 तक की बातें समझ में आई होंगी। अगर समझ में आ रहा है तो आप अपने लाइक्स और कमेंट्स करिए। आगे हम इसी तरह से बढ़ते रहेंगे। धन्यवाद।